नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, DANI RAJA AUR KHAJANE KA CHOR
part 2।
हरितिमा के पास पहुंचकर उसने धीरे से पुकारा, हरितिमा, हरितिमा। अजीत की पुकार सुनकर सोई हुई हरितिमा ने तत्काल ही आंखें खोल दी। अजीत को अपने सामने देखकर वह चौंक पड़ी। तुम तुम इस समय यहाँ क्यों आए हो अजीत? हरितिमा, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। यह सुनकर हरितिमा उत्सुकता से उसकी ओर देखने लगी। क्या कहना चाहते हो अजीत? हरितिमा, न जाने मैं कब से तुम्हें प्यार करने लगा हूँ और तुमसे विवाह करना चाहता हूँ। अजीत, तुम्हें मुझसे इस प्रकार की बातें नहीं कहनी चाहिए। हरितिमा, मैंने आज तक बहुत सब्र किया है, अब मुझसे और सब्र न हो सकेगा। हरितिमा को मानो बिजली का झटका सा लगा। वह तड़प कर उठ खड़ी हुई और एक झटके से अजीत से अपनी कलाई छुड़ा ली। अजीत, मुझे स्पर्श करके तुमने अपना वचन तोड़ा है। अब मैं तुम्हारे पास एक पल के लिए भी नहीं रहूंगी। क्या कह रही हो हरितिमा? मुझे छोड़कर कहाँ जाओगी तुम? मेरे सिवा तुम्हें कौन आश्रय देगा? अजीत, तुम मुझे क्या समझ रहे हो? क्या मैं तुम्हारी पत्नी हूँ? एक पत्नी के होते हुए तुम दूसरी स्त्री पर बुरी नजर डाल रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। यह सुनकर अजीत चौंका। ओह, हरितिमा कैसे जानती है कि मैं विवाहित हूँ? उसने हैरत से हरितिमा को देखा। हरितिमा, सच सच बताओ कि तुम कौन हो? तो सुनो अजीत, मैं कोई राजकुमारी नहीं, स्त्री के वेश में तुम्हारा धर्म हूँ। आज तक तुमने कम से कम अपने धर्म को तो नहीं छोड़ा था, लेकिन आज मुझ पर बुरी नजर डालकर तुमने अपने धर्म का परित्याग कर दिया है, इसलिए आज मैं भी तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ। हरितिमा की बात सुनकर अजीत चौंका। ओह, तो तुम मेरा धर्म हो, लेकिन मेरे साथ तुमने यह सब नाटक क्यों किया? मैं देखना चाहती थी कि तुम कब तक अपने धर्म का निर्वाह कर सकते हो। अब मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ। तुम्हें अपना शेष जीवन अब बिना धर्म के ही गुजारना होगा। नहीं, तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। लेकिन हरितिमा तुरंत ही वहां से अदृश्य हो गई। ओह, अब मैं अकेला इस वन में अपना शेष एक वर्ष कैसे बिता पाऊंगा? अजीत परेशान हो उठा। दूसरे दिन जब वह लकड़ी बेचकर अपनी झोपड़ी में वापस आया तो आज की कमाई भी मुझे उस घड़े में रख देनी चाहिए जिसमें मैं प्रतिदिन अपनी कमाई डाला करता हूँ। यह सोचकर वह उस घड़े के पास पहुंचा और घड़े का ढक्कन उठाया। घड़े का ढक्कन उठाते ही वह बुरी तरह चौंक पड़ा। अरे, घड़ा तो बिल्कुल ही खाली पड़ा है, घड़े में रखा धन कहाँ चला गया? अजीत ने सारी झोपड़ी छान मारी, लेकिन उसे खोया हुआ धन नहीं मिला। धन के खो जाने के दुख में उसने उस रात भोजन भी नहीं किया और भूखा प्यासा झोपड़ी के बाहर पड़ गया।
मैं तो बिल्कुल ही कंगाल हो गया। मेरी वर्षों की कमाई दौलत न जाने कौन ले गया। इसी प्रकार के सोच विचारों में न जाने रात्रि के किस पहर उसकी आंख लग गई। उसे सोए हुए अभी कुछ ही देर हुई थी कि कुछ चोर भागते हुए वहां आए। ओह, राजा के सिपाही हमारा पीछा कर रहे हैं, अब हम क्या करें? यदि खजाने का लूटा हुआ माल सिपाहियों को हमारे पास से मिल गया तो हमारी खैर नहीं है। लूटे हुए धन के बोझ से मुझसे तो अब बिल्कुल भी नहीं दौड़ा जा रहा है। लूटा हुआ खजाना तो हमारे जी का जंजाल बन गया है। अगर यह खजाना हमारे पास रहा तो हम शीघ्र ही पकड़ लिए जाएंगे। तभी एक चोर की दृष्टि सोए हुए अजीत पर पड़ी। भाइयों, खजाने का लूटा हुआ धन क्यों न हम इस सोए हुए आदमी के पास छोड़ जाएं। इस प्रकार हमारे पकड़े जाने का भय समाप्त हो जाएगा। तुम ठीक कह रहे हो, हमें ऐसा ही करना चाहिए। तब लूटी हुई धन दौलत के बोरे सोए हुए अजीत के सिरहाने रखकर चारों चोर वहां से भाग गए। कुछ देर बाद ही कुछ सैनिक वहां आ पहुंचे। ओह, लूटा हुआ धन तो बोरे में इस आदमी के सिरहाने रखा है, लगता है यही चोर है। एक सिपाही ने आगे बढ़कर अजीत को ठोकर मारी। ए, जल्दी उठ। ठोकर खाकर अजीत हड़बड़ाकर उठ बैठा। कौन हो तुम लोग? हमारे बारे में तुम्हें अभी पता चल जाएगा जब तुम हमारे राजा के सामने पेश होंगे। लेकिन मेरा अपराध क्या है? खजाने को लूटकर हमसे अपना अपराध पूछता है। तब सिपाही उसे पकड़कर जबरदस्ती घसीटते हुए अपने साथ ले गए। बैठे बिठाए यह क्या मुसीबत गले आ पड़ी। सिपाहियों ने उसे ले जाकर कारागार में बंद कर दिया। एक सिपाही ने उससे कहा, कल सुबह हमारे महाराज हीरा सिंह के सामने तुम्हें पेश किया जाएगा, तब तक के लिए तुम्हें यहीं रहना है। उसे वहां छोड़कर सिपाही वहां से चले गए। दूसरे दिन उसे हीरापुर के राजा हीरा सिंह के सामने पेश किया गया। तो तुमने ही कल रात हमारे खजाने की चोरी की थी। नहीं महाराज, मैं बेकसूर हूँ, मुझे व्यर्थ ही चोरी के इल्जाम में पकड़कर लाया गया है। लेकिन चोरी का माल तो तुम्हारे सिरहाने रखा हुआ बरामद हुआ है, उसके बारे में तुम क्या कहना चाहते हो? अजीत से उसकी बात का जवाब नहीं दिया गया और वह सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तब हीरा सिंह ने उससे कहा, तुम अपनी सफाई में कोई सबूत पेश नहीं कर पाए हो, इसलिए हम तुम्हें अपराधी घोषित करते हुए आजीवन कारावास की सजा देते हैं। उसी दिन से अजीत सिंह कारागार में कैदियों का जीवन व्यतीत करने लगा। धीरे धीरे अजीत सिंह को कारागार में जीवन व्यतीत करते हुए आठ माह व्यतीत हो गए। रात को जब वह थक हार कर कारागार के कक्ष में लेटता तो सोचता, पांच वर्ष व्यतीत होने में केवल दो माह बाकी हैं, मैं इस कैद से कैसे निकल पाऊंगा? क्या मेरा शेष जीवन इसी कारागार में गुजरेगा? एक रात जब वह इसी प्रकार जी दुखी करके कारागार के कक्ष में सोया हुआ था तो शंकर भगवान ने स्वप्न में उसे दर्शन दिए।
राजा अजीत सिंह, पूर्व जन्म में तू बहुत पुण्यात्मा था। उन्हीं पुण्यों के प्रभाव से कल तू राजा हीरा सिंह की कैद से छूट जाएगा। इतना कहकर शंकर भगवान अदृश्य हो गए। उनके अदृश्य होते ही अजीत का स्वप्न टूट गया और वह चौंक कर उठ बैठा। क्या मेरा देखा हुआ सपना सच होगा? दूसरी ओर उसी रात शंकर भगवान ने राजा हीरा सिंह को स्वप्न में दर्शन देकर कहा, राजा अजीत सिंह निर्दोष है, वह जयनगर का राजा है, उसे व्यर्थ ही कैद में डालकर तूने अच्छा नहीं किया। कल सुबह होते ही तू उसे छोड़ दे, वरना मैं तेरे राज्य को तहस नहस कर दूंगा। जो आज्ञा भगवान, मैं ऐसा ही करूंगा। अगले दिन प्रातः हीरा सिंह स्वयं कारागार में अजीत सिंह के पास गया। राजन, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि आप जयनगर के राजा हैं? आपको इतने समय तक हमारी कैद में रहना पड़ा, इसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगता हूँ। जरूर यह सब शंकर भगवान के कारण ही हुआ है। हीरा सिंह ने अजीत सिंह से आगे कहा, राजन, आज से आप स्वतंत्र हैं। धन्यवाद राजन। कारागार से निकलकर अजीत सिंह वहां से चल पड़ा। चलते चलते वह एक जंगल में जा पहुंचा। वहां उसे एक महात्मा मिले। महात्मन प्रणाम, चिरंजीव हो राजन। यह सुनकर अजीत चौंका। महात्मन, आप कैसे जानते हैं कि मैं राजा हूँ? राजन, हमसे भला क्या छिपा है? हम तो यह भी जानते हैं कि राजपाट त्याग कर तो इस समय इस जंगल में क्यों भटक रहा है। क्या आप मेरे इस प्रकार भटकने का कारण जानते हैं महात्मन? हाँ राजन, मैं तुम्हें एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। उस कहानी को सुनने के पश्चात तू अपनी इस दशा का कारण भली प्रकार जान जाएगा। तो महात्मन, जल्दी से मुझे वह कहानी सुनाइए। सुनो राजन, बहुत समय पहले जूनागढ़ राज्य पर जीवन सिंह नाम का एक राजा राज करते थे। धर्म कर्म में वह किसी से भी पीछे नहीं थे। वह हर रोज गरीबों और ब्राह्मणों को खूब दान दिया करते थे। उनके राज्य में कोई भी भूखे पेट नहीं सोता था। राजा जीवन सिंह चतुर भी बहुत थे। धीरे धीरे उन्होंने आसपास के अनेक राजाओं को जीत लिया था। उनका दरबार लगता तो कम से कम चालीस पचास हारे हुए राजा भी दरबार में बैठते थे। इस तरह जीवन सिंह के मन में अहंकार जाग उठा। अब उसने प्रजावासियों का ध्यान रखना छोड़ दिया था। उन पर बिना वजह नाना प्रकार के कर लगा दिए थे, जिससे सब लोग दुखी थे। जूनागढ़ के प्रधानमंत्री भजन सिंह बहुत ही अनुभवी व बुद्धिमान थे। एक बार वे राजा जीवन सिंह के पास गए और उनसे कहा, महाराज क्षमा करें, आजकल आपने प्रजा का ध्यान रखना बिल्कुल ही छोड़ दिया है। राज्य के लोग आपसे बहुत रुष्ट हैं। कृपया करके आप अपने व्यवहार में परिवर्तन कीजिए, वरना एक दिन सब लोग आपके विरुद्ध हो जाएंगे। प्रधानमंत्री जी, आप अपनी औकात में रहिए, हमें शिक्षा देने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमें जो ठीक लगेगा हम वही करेंगे। हमें आपकी सलाह की कोई ज़रूरत नहीं है, आप जा सकते हैं।
प्रधानमंत्री भजन सिंह अपमानित से वहां से चले आए। अपने महल में आकर उन्होंने सोचा, जहां सम्मान न हो वहां नहीं रहना चाहिए, इसलिए हमें इसी समय यह राज्य छोड़कर चले जाना चाहिए। अतः प्रधानमंत्री भजन सिंह उसी समय जूनागढ़ को छोड़कर अपनी ससुराल जीतगढ़ चले गए। राजा जीवन सिंह को उनके बारे में पता चला तो हाँ हाँ, प्रधानमंत्री भजन सिंह अपने आप को समझते क्या हैं? क्या उनके बिना हम राजकाज नहीं चला सकते हैं? कुछ समय बाद ही जूनागढ़ में भयंकर अकाल पड़ा। लोग सहायता की फरियाद लेकर जीवन सिंह के पास आए। महाराज, दुहाई है, आपके राज्य में लोग भूख से बेमौत मर रहे हैं, कुछ कीजिए महाराज, अब आपका ही सहारा है। लोगों की बात सुनकर जीवन सिंह सोच में पड़ गया। कुछ सोचकर उसने लोगों से कहा, हम पहले ही व्यर्थ की दान दक्षिणा में काफी खजाना खाली कर चुके हैं, इसलिए हम इस समय आपकी सहायता करने में असमर्थ हैं। आपको स्वयं ही अकाल की विभीषिका से जूझना होगा। यह तो अन्याय है महाराज। लोगों ने लाख दुहाई दी, पर जीवन सिंह ने उनकी एक न सुनी। तब निराश होकर लोग वापस चले गए। उन लोगों के जाते ही सेनापति ने दरबार में प्रवेश किया। महाराज, गजब हो गया। दो पड़ोसी राजाओं चंद्र किरण व केशव देव ने मिलकर हमारे राज्य पर आक्रमण कर दिया है। क्या अब क्या होगा? दोनों राजाओं की विशाल सेना का हम किस प्रकार सामना कर पाएंगे? इतनी कहानी सुनाने के पश्चात महात्मा चुप हो गए। तब अजीत सिंह ने उत्सुकता से उसकी ओर देखते हुए कहा, आगे क्या हुआ महात्मन? क्या राजा जीवन सिंह युद्ध में विजयी हो सका? राजन, राज्य के सभी लोग तो उसके खिलाफ हो ही चुके थे, इसलिए युद्ध में किसी ने भी दिल से उसका साथ नहीं दिया, जिसके फलस्वरूप युद्ध में उसकी हार हुई और शत्रु सेना ने उसे मौत के घाट उतार दिया। जानते हो उसकी यह दशा क्यों हुई? नहीं महात्मन। तो सुनो, जीवन सिंह का अहंकार ही उसे ले डूबा। यदि वह पहले की तरह प्रजा का ख्याल रखता और बुद्धि से काम लेता तो प्रजा उसके गुण गाती नहीं अघाती। बस महात्मन बस, मैं अब समझ गया हूँ कि मेरी गलती क्या थी। मैंने भी राजा जीवन सिंह की तरह प्रजा का उचित ख्याल नहीं रखा था, इसलिए मुझे आज ये दिन देखने पड़ रहे हैं। हाँ राजन, तुम हमेशा आमोद प्रमोद में डूबे रहे और व्यर्थ की दान दक्षिणा में खजाना खाली करके प्रजा पर कठोर कर लगाते रहे। याद रखो राजन, राजा को एक पिता की तरह अपनी प्रजा का ख्याल रखना चाहिए। सुनकर अजीत सिंह का सिर शर्म से झुक गया।
महात्मा ने उससे आगे कहा, विलासी प्रवृत्ति के होने के कारण तुमने विवाहित होते हुए भी पराई स्त्री पर बुरी दृष्टि रखी, इसलिए तुम्हारा धर्म भी तुम्हारा साथ छोड़ गया। बिना धर्म के तो मनुष्य पशु के समान है। महात्मन, मेरा रूठा हुआ धर्म क्या पुनः मेरे पास वापस लौटकर आ सकता है? राजन, अपने रूठे हुए धर्म को मनाने के लिए तुम्हें नेक कार्य करने होंगे, प्रजा का ख्याल रखना होगा, तभी धर्म तुम्हारे पास आएगा, अन्यथा नहीं। महात्मन, आपने मेरी आंखें खोल दी हैं, मुझे जीवन की नई राह दिखाई है, इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ। तो जाओ राजन, जाकर अपने कुल देवता से जयनगर का राज्य वापस लो। यह आप क्या कह रहे हैं महात्मन? मैंने पांच वर्ष के लिए अपना राज्य अपने कुल देवता को नहीं बल्कि सुधीर ऋषि को दिया है। राजन, यह तुम्हारा भ्रम है। सुधीर ऋषि ही तुम्हारे कुल देवता हैं। ऋषि का रूप तो उन्होंने तुम्हें सबक सिखाने के लिए धरा है, लेकिन कुल देवता को भला यह सब करने की क्या आवश्यकता थी? राजन, तुम्हारे राज्य के नागरिक तुम्हारी शिकायत लेकर कुल देवता के पास गए थे, तब विवश होकर कुल देवता सुधीर ऋषि का रूप धरकर तुम्हारे पास आए थे। ओह, तो यह बात है। राजन, अब तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है, इसलिए जाओ और अपने राज्य की बागडोर संभालो। जयनगर में कुल देवता तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। जो आज्ञा महात्मन। महात्मा को प्रणाम करके अजीत सिंह जयनगर की ओर चल पड़ा। जब वह जयनगर पहुंचा तो पांच वर्ष का समय पूरा हो चुका था। उसे देखकर सुधीर ऋषि ने कहा, राजन, मैं समझता हूँ कि पांच वर्ष की अवधि में तुम्हें पूरी तरह भले बुरे का ज्ञान हो गया होगा। क्षमा करे कुल देवता, मैं गलत राह पर था। आपकी एक ही सीख ने मुझे सही राह पर ला दिया है। कहकर अजीत कुल देवता के चरणों में गिर पड़ा। उसे उठाते हुए कुल देवता ने कहा, राजन, अब आगे से ऐसा कोई कार्य न करना जिससे आपके कुल पर कोई दाग लगे। सचमुच ही राजा अजीत सिंह उस दिन से पूरी तरह बदल गया था। अब वह पूरी निष्ठा के साथ प्रजा के दुख दर्दों को हल करता। वह उनकी सुख सुविधा का पूरा ख्याल रखने लगा। यह देखकर उसका रूठा हुआ धर्म उसके पास वापस लौट आया। तो यह थी manojcomics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।